हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ kaddu chana dal ki sabji की रेसिपी। अगर आपके घर में कोई कद्दू नहीं खाता है तो इस सब्जी के खाने के बाद ज़रूर खाने लगेंगे। kaddu chana dal ki sabji बनाने के लिए हम आधा किलो कद्दू लिए हैं। अब हम कद्दू को पहले छील लेंगे और इसे काट लेंगे और छोटे-छोटे टुकड़ों में हम कद्दू को काट ले रहे हैं। आप अपने अनुसार छोटे या बड़े टुकड़ों में भी काट सकते हैं। अब ये सारे कद्दू कुकर में डाल देंगे और आधा कप पानी डाल के उबाल लेंगे। चलिए अब हम कद्दू और चना दाल की सब्जी बनाते हैं। सबसे पहले मैं सरसों तेल डाली हूँ। अब आप अपने अनुसार कोई भी तेल डाल के बना सकते हैं। उसके बाद मैं जीरा डाली हूँ, उसके बाद हरी मिर्च डाल दी हूँ, बारीक कटा हुआ प्याज डाल दी हूँ। अब इसे दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। अब हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे मैं अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम गैस को लो फ्लेम पर मसाले को भूनेंगे। अब हम इसमें चना दाल ऐड कर रहे हैं। चना दाल को भी मैं अच्छे तरह से चला रही हूँ ताकि वो मसाले नीचे से सटे नहीं। kaddu chana dal ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। अब इसमें उबाला हुआ कद्दू डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके चला देंगे। बस लास्ट में गरम मसाला डाल देंगे और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। अब kaddu chana dal ki sabji बन के रेडी हो गई।